Class 3 EVS Chapter 11 From Here to There. It's a very interesting chapter. तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि यहाँ से वहाँ तक में हमें क्या-क्या पढ़ने को मिलने वाला है। सबसे पहले आप देख रहे हैं द ट्रेन, एक अच्छी सी पोयम है यहाँ पर ये। Come on children, let's play a game, climb aboard the chugging train. Chugging का मतलब चुक चुक करके, फक फक करके चलती हुई ट्रेन। आओ बच्चों एक गेम खेलें और चुक चुक करती हुई ट्रेन पे चढ़ें। Blow your whistles and take your seats. अपनी सीटी बजाओ और सीट ले लो। ऑन टू शोल्डर्स, चाहे अपने शोल्डर से ऊपर वाली सीट ले लो, इफ़ यू प्लीज़, अगर तुम्हें अच्छा लगे तो। Forward and backward, backward and forward, but in a line, don't run outward. आगे पीछे पीछे आगे, लेकिन एक ही लाइन में चलना। डोंट रन आउटवर्ड, बाहर की तरफ मत दौड़ना। Stay in line and shut your eyes, with open eyes you will nothing spy. Line में रहो, आंखें बंद रखो, विद ओपन आईज और आंखें खोल के, यू विल नथिंग स्पाई, तुम कुछ नहीं देख पाओगे। चुक चुक चुक, the train is on its way, train अपने रास्ते पर है। Stop stop stop, all the station से, सारे स्टेशन कह रहे हैं रुको रुको रुको। यहाँ पे अभी आपने एक लाइन पढ़ी, शट योर आईज, आंखें बंद करो, with open eyes you will nothing spy, spy में देखना। एक्चुअली यहाँ पर जिन आंखों को खोलने की बात पोएट कर रहा है वो है मन की आंखें, क्योंकि जब ऐसे वाली ट्रेन बना के चलेंगे तो थोड़े ना दिखेगा कुछ भी। आप केवल कल्पना कर सकते हैं कि हाँ हम ये ये दिखाई पड़ रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर लिखा है शट योर आईज, अपनी आंखें बंद करो, विद ओपन आईज, और ओपन आईज से तुम्हें कुछ भी दिखाई नहीं देगा। मतलब आंखें बंद करके दिमाग की आंखों से, कल्पना की आंखों से देखना है। On roads of iron we move to and fro. और रोड्स ऑफ आयरन का मतलब है रेल की पटरी, ट्रैक जो रेल का लोहे का बना हुआ होता है। टू एंड फ्रो, इधर उधर, आगे पीछे, हम आगे पीछे चलते हैं। Here come the lights and there they go. लो अभी अभी लाइट आ रही है और अभी भी चली भी गई है। Across the meadows over the hills, हरे घास के मैदान में से, हिल्स के ऊपर से, पास्ट एजिंग फार्मर्स, और बूढ़े होते हुए किसानों के पास से, टेंपल से, मिल से, पास्ट विलेज वेल्स और विलेज के कुओं के पास से गुजरते हुए, and a lush green field और बिल्कुल हरे भरे खेतों से, विद ब्रोकन वॉल और जहाँ दीवारें टूटी हुई हैं, एंड ए पोटैटो फील्ड और आलू के खेतों में से। क्या जा रहा है? आपकी ट्रेन जा रही है, चुक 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 चुक। The train is on its way, train अपने रास्ते पर है, चुक चुक करती हुई। Stop stop stop, all the station say, और सारे स्टेशन कह रही है अरे रुको तो सही, रुको तो सही, रुको तो सही। स्मोकी क्लाउड्स, धुएं जैसे बादल, फेयर्स मेले, एंड क्राउड्स और भीड़, विलेज फेयर्स गांव के मेले, राइडर्स ऑन मेयर्स और घोड़ी पर चढ़े हुए राइडर्स सवार, फ्लॉक्स ऑफ बर्ड्स, बर्ड्स के झुंड, फ्लॉक्स का मतलब होता है ग्रुप, झुंड, क्लस्टर्ड हट्स, क्लस्टर्ड का मतलब ग्रुप ऑफ हट्स, झोपड़ियों के झुंड, ब्रिजेस, पुल, पाथ्स रास्ते, धोबी घाट, धोबियों के घाट, स्मॉल टी शॉप, छोटी छोटी चाय की दुकानें, पडल्स और झोड़ जिनमें पानी भरा हुआ होता है, एंड फ्लॉक्स और झुंड। तो ये सब चीज़ें देखने को मिली हैं ट्रेन में। कैसे? केवल इमेजिनेशन से, क्योंकि जब असली की ट्रेन चलती है तो भी हमें यही चीज़ें दिखती हैं। चुक चुक चुक, the train is on its way, stop stop stop, all the station say. चुक चुक करके ट्रेन आ रही है, रुको रुको रुको, सारे स्टेशन कह रहे हैं। अच्छी लगी ना आपको ये पोयम? ये पोयम लिखी है हरेंद्र नाथ चैटर्जी ने, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, और पोयम का नाम है, हिंदी में लिखी थी रेलगाड़ी। How did you like the poem? आपको ये पोयम कैसी लगी? I like the poem very much, मुझे ये पोयम बहुत अच्छी लगी। Have you ever travelled in a train? क्या आपने कभी ट्रेन में ट्रेवल किया है? कब किया है? Yes, I have travelled in a train many times. मैंने बहुत बार ट्रेन में ट्रेवल करी है। Last time when I was going to visit my maternal uncle at Allahabad. Last time जब मैं इलाहाबाद में अपने मामा के यहाँ जा रहा था उनसे मिलने के लिए, I travelled in a train, तो तब मैंने ट्रेन में ट्रैवल किया था। Can a train move anywhere? क्या ट्रेन कहीं भी चल सकती है? No, a train can not move anywhere. वो ऐसा नहीं कि कहीं भी चल दे। वाई, क्यों? It moves only on the iron rails. वो केवल लोहे की पटरियों पर ही चलती है।
लोहे की पटरियों पर ही उसके पहिए चलने के लिए बने हुए होते हैं। What is meant by roads of iron? Roads of iron से क्या मतलब होता है? Roads of iron means railway tracks. Roads of iron से मतलब होता है रेल की पटरी या रे, रेल की पटरी से बना हुआ रास्ता। ऑन विच ट्रेन रन, जिसके ऊपर ट्रेन दौड़ती है। They are made of iron, वो आयरन के बने हुए होते हैं। What place did the train pass by? Train किन किन जगहों से गुजरी, उनकी लिस्ट बनाइए। मिडोज, घास के मैदान, hills, temples, mills, village wells, गांव में जो कुएं होते हैं, पटैटो फील्ड्स और आलू के खेतों से। Which vehicles have you travelled in? आपने कौन कौन से व्हीकल में ट्रेवल करी है? Write their names in your notebook. अपने नोटबुक में उनके नेम राइट करो। व्हीकल्स कहते हैं गाड़ियाँ। I have travelled in car, bus, metro rail, train and also in a bullock cart, यानी कि बैलगाड़ी। मैंने car, bus, metro rail, train और बैलगाड़ी में भी यात्रा करी है। Which all vehicles did the children travel in? और कौन कौन से सब व्हीकल्स में बच्चों ने ट्रेवल किया है? Children travel in all kinds of vehicles. बच्चों ने सब प्रकार के व्हीकल में ट्रेवल किया। They are bus, metro rail, car, boat, horse, horse, bicycle, rickshaw and bullock cart. Come let's meet some children. आओ कुछ बच्चों से मिले। And find out how they spend their vacations. और उनसे पूछते उन्होंने अपनी छुट्टियाँ कैसे बिताई। I went to my uncle, मैं तो अपने अंकल के यहाँ गई थी, ये लड़की बता रही है। एरो बना ना देखो ऐसे। Who lives in Delhi, जो कि दिल्ली में रहते हैं। Earlier we used to go from the railway station to his house in a bus, यहाँ बस बनी हुई है। पहले हम रेलवे स्टेशन से उनके घर बस में जाया करते थे। But this time it was great fun, लेकिन इस बार तो बड़ी मस्ती आई। We went by the metro train, ये मेट्रो ट्रेन है, हम मेट्रो ट्रेन से गए। Which went through an underground tunnel, जो कि एक ज़मीन के नीचे वाली सुरंग से भी होके गई। We did not even come to know, हमें तो ये पता ही नहीं चला। Cars were running on the road above the tunnel, के टनल के ऊपर जो सड़क थी उस पर कारें चल रही थी। अब आगे देखते हैं ये boy. It was my bua's wedding, मेरी बुआ की वेडिंग थी, यानी wedding marriage. I met many relatives, मुझे बहुत सारे रिलेटिव मिले वहाँ पर। We had a good time eating, drinking and playing. खाने में, पीने में और खेलने में बहुत मज़ा आया।
भैया came from America in an aeroplane, और भैया अमेरिका से एरोप्लेन में आए। इमेजिन, जरा कल्पना करो, यानी कि मन की आंखों से सोचो। He came from so far, वो कितने दूर से आए। But reached here in one day, लेकिन वन डे में ही पहुंच गए। बुआ लुक्ड वेरी ब्यूटीफुल, बुआ बहुत सुंदर दिख रही थी। When she was going in the पालकी, ये पालकी है, इसे यहाँ दो आदमी उठा के पकड़ के चलते हैं, और जो वो होती है सवारी वो अंदर बैठी हुई होती है, ये कर्टन है उसका। जब बुआ पालकी में जा रही थी, यानी कि शादी होने के बाद। अब ये कहाँ गई थी? I went to my nani's house in Kerala, मैं केरल में अपने नानी के घर गई थी। वेयर she लिव्स, जहाँ वो रहती है। देयर इज वाटर एवरीवेयर, वहाँ सब जगह पानी ही पानी है। फ्रॉम द स्टेशन, स्टेशन से we could have taken a bus, हम बस ले सकते थे या टैक्सी ले सकते थे टू रीच हर हाउस, उनके घर पहुंचने के लिए। इनस्टेड, इसके बजाय वी टुक ए बोट, हमने बोट ली, स्ट्रेट टू हर हाउस, जो सीधे उनके घर गई। It felt like a little strange, थोड़ा सा स्ट्रेंज लगा, ये अजीब लगा। या लिटिल का मतलब छोटा नहीं है, जब एडजेक्टिव से पहले लिटिल आता है तो थोड़ा सा। बट वी हैड फन, लेकिन मस्ती बहुत आई। अब ये कहाँ गए थे? We went to Shimla during the vacations. Vacations होता है छुट्टियाँ, हम छुट्टियों में शिमला गए थे। The bus moved on the zigzag, zigzag टेढ़े मेढ़े, रोड्स ऑन हाई माउंटेन्स, ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर टेढ़े मेढ़े रास्तों पर बस चल रही थी। It was very scary, scary डरा डरावनी बात, ये बड़ी डरावनी बात थी। व्हेन वी लुक डाउन, जब हम नीचे देखते थे। We had to walk long distance in Shimla, Shimla में हमें लंबी दूरी तक तो पैदल ही चलना पड़ा। वॉक लिखा है ना यहाँ पर। माई दादी वुड गेट टायर्ड वेरी क्विकली, मेरी दादी तो बड़ी जल्दी थक जाती थी। We would make her ride on the pony, या खच्चर भी कहते हैं इसे हिंदी में, इंग्लिश में पोनी बोलते हैं। हम उन्हें पोनी पे चढ़ा देते। आई नेवर गॉट टायर्ड, मैं तो कभी नहीं थका। आई एन्जॉयड वॉकिंग, मुझे तो वॉकिंग में बहुत मज़ा आ रहा था। अब ये कहाँ गई थी? माई खाला lives very close to our house, मेरी खाला हमारे घर के पास ही रहती है। खाला होती है मौसी या बुआ। Whenever I feel like going to her, जब भी मेरा मन करता है उनके पास जाने का, I quickly climb on my bicycle, मैं अपनी बाइसिकल पे चढ़ जाती हूँ, and rush to her place, और जल्दी जल्दी उनके यहाँ चली जाती हूँ। माँ and Chhotu have to take a rickshaw to go to Nani's house. माँ और छोटू एक रिक्शा लेते हैं नानी के यहाँ जाने के लिए।
अब ये कहाँ गए थे? I went to my mama ji house. मैं अपने मामा जी के यहाँ गया था। From the railway station there is no bus going to his village. Railway station से उनके गांव में कोई बस नहीं जाती है। So we went in a bullock cart. ये है बैलगाड़ी, इसलिए हम उनके बुलक कार्ट में गए, बैलगाड़ी में गए। We cross lush green fields on the way to the village. गांव तक के रास्ते में बहुत हरे हरे मैदान थे, खेत थे। I love the sounds of the bells tied around the necks of the bulls. Bull की गर्दन में घंटियां बंधी हुई थी, उनकी साउंड मुझे बहुत अच्छी लगी। Which all vehicle did the children travel in? अब इन बच्चों ने किस किस में ट्रैवल किया? Bus, train, car, aeroplane, horse, cycle, bullock cart, boat और rickshaw. How would you choose to go from your house to the places written below? ये वैसे आपको अपने हिसाब से लिखना है कि आप जब जाते हैं तो क्या लिख, किस में जाते हैं, लेकिन यहाँ मैंने लिख दिया है अपने हिसाब से। तो जब आप स्कूल जाते हो तो बस से जाते हो, अगर आप पैदल जाते हो तो वॉक लिखो, साइकिल पे जाते हो तो साइकिल लिखो, मार्केट में जाते हो तो मार्केट, स्कूटर पे जाते हो स्कूटर लिखना आप। अब फ्रेंड के यहाँ जाते हो तो साइकिल से जाता हूँ, और रिलेटिव के जाते हैं तो वॉक करके जाते हैं, बोट जब रिवर क्रॉस करनी होती है तो बोट में जाते हैं, और जब सी क्रॉस करना होता है तो शिप में जाते हैं, नानी के जाते हैं तो ट्रेन में जाते हैं। अब अपने हिसाब से लिखिए आप कैसे कैसे जाते हो। Write in front of each picture what the vehicle is use for, कि ये व्हीकल किसके लिए यूज होती हैं। इन द स्पेसेस प्रोवाइडेड, जो स्पेस दिया है ये आगे, draw the pictures of some other vehicles, आगे मिलेगा आपको स्पेस, उनमें पिक्चर भी ड्रॉ करनी है। राइट देयर नेम्स, उनके नेम लिखो, and what they are use for, और वह किसके लिए यूज होती है ये भी लिखो। Are all these vehicles use for our travel, क्या ये व्हीकल्स हमारे ट्रैवल के लिए यूज होते हैं? चलिए देखते हैं। पहली व्हीकल क्या है? यह रेढ़ा, ये किस लिए यूज होता है? Carrying vegetables and fruits. And this, इसमें ये होती है डाक की गाड़ी, देखो ये पोस्ट ऑफिस का इसमें निशान बना हुआ है ये वाला। कैरिंग पार्सल्स, मेल्स, मेल्स का मतलब लेटर्स एंड स्मॉल पैकेट्स, इसमें वो जाते हैं। और ये क्या है? रिक्शा, ये used by disabled to move from one place to another. लेकिन ये रिक्शा, ये यहाँ पर देखो ये निशान बने हुए, इससे चलाते हैं इसको। आ, आ, जो अपाहिज व्यक्ति होते हैं, इसे डिसेबल्ड का मतलब होता है अपाहिज, वो एक जगह से दूसरी जगह चलाने के जाने के लिए इसको यूज़ करते हैं।
अब ये है tractor, use for farming. Farming का मतलब होता है खेती, खेती के लिए यूज़ किया जाता है। और ये व्हीकल कौन सी है? डबल डेकर बस। आप ये समझो दो बस के व्यक्ति एक ही बस में आ जाते हैं। कैरिंग पैसेंजर्स, ये ज़्यादातर मुंबई में चलती हैं। और ये है एम्बुलेंस, इसमें पेशेंट जाते हैं। जब कोई बीमार हो जाता है और वो चल भी नहीं सकता तो तब उसे एम्बुलेंस में लेके जाते हैं। और ये बाइक, आप यहाँ पे बाइक की पिक्चर बनाना। Carrying two people at a time, इस पे दो व्यक्ति एक साथ जा सकते हैं। और ट्रक, ट्रक में जाता है सामान। यहाँ पे ट्रक की पिक्चर बनाना या ट्रक की पिक्चर को पेस्ट कर देना है वहाँ, यहाँ पे बाइक की और यहाँ पे ट्रक की। आ, इसमें सामान जाता है। गुड्स का मतलब होता है सामान। आप यहाँ पर एक व्हील देख रहे हैं जिसमें कि बहुत सारी गाड़ियों के नाम सेंटर में लिखे हुए हैं, बस, बुलक कार्ट, कार्ट, स्कूटर वगैरह। अब आपको इन्हें ये बताना है कि किस में टू व्हील्स होते हैं, किसमें थ्री व्हील्स होते हैं और वो किससे चलती हैं, इलेक्ट्रिसिटी से, एनिमल से। तो ये एक्सरसाइज आप बड़े इजीली अपने आप कर सकते हैं। तो क्योंकि ज़्यादातर व्हीकल आपके देखे हुए हैं तो इस एक्सरसाइज को आपको खुद करना है। Find out from your elders how did people travel fifty years ago. अपने एल्डर्स से पता करो कि पचास साल पहले आ, लोग कैसे चलते थे। Can you imagine which vehicles people will use for travel twenty years from now? कि अब से ट्वेंटी ईयर्स के बाद लोग कैसे व्हीकल यूज़ करेंगे। आस्क योर फैमिली मेम्बर्स, अपने फैमिली मेम्बर से पूछो, फ्रेंड से पूछो, टेबल भरो। आप यू, आप कैसे चलोगे? बैटरी पावर्ड बाइसिकल से, ये मैं अपने बारे में बता रही हूँ कि बैटरी से चलने वाली बाइसिकल पे जाऊँगा मैं तो। आ, और फ्रेंड, मेरा फ्रेंड कैसे जाएगा? वो सोलर स्कूटर। सोलर स्कूटर कौन सा होता है? आजकल आपने देखा होगा स्कूटर में पेट्रोल डलता है, लेकिन ये सोलर एनर्जी पे चलता है, धूप की एनर्जी लेता है, सन की, तो उसमें पेट्रोल डलवाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। और चाचा वो सोलर कार से चलेंगे, वो कार यानी कि सन की एनर्जी को यूज़ करेगी। टीचर, इलेक्ट्रॉनिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट, जो जिसमें सब लोग चढ़ते हैं, जैसे बसें होती हैं जो सब जिसमें सब लोग बैठते हैं, ऐसी इलेक्ट्रॉनिक बस में जाएंगी। और मेरे फादर वो सोलर पावर टैक्सी में जाएंगे और मम्मा इलेक्ट्रॉनिक कार में जाएंगी। आप और किसी व्यक्ति का भी लिख सकते हैं यहाँ पर नेम राइट करके। अब देखो ये टॉय ट्रेन बनाई है, पता कैसे बनाई है? खाली मैच बॉक्स लेके, यानी कि माचिस की डिब्बियाँ लेके। आप भी ऐसे बनाइए, देखिए कितनी सारी इसमें ये आपस में चिपका दी और नीचे पहिए लगा दिए, बन गई ट्रेन।
If anybody makes a chuk chuk sound, you know it at once that it is being made for a train. अगर कोई चुक चुक की आवाज़ करता है तो तुम तुरंत समझ जाते हो अरे ट्रेन की आवाज़ है ये। From the sounds given below, नीचे साउंड दी गई है, can you tell which vehicle it is. क्या साउंड सुन के बता सकते हो कि कौन सी व्हीकल है ये? एक एग्जाम्पल दिया है, चुक चुक ट्रेन, पौन पौन ट्रक, घर घर मोटरसाइकिल, पीन पीन स्कूटर, टप टप हॉर्स कार्ट, ट्रिंग ट्रिंग जब आप बेल बजाते हो ना उसकी बाइसिकल की घंटी बजाते हो तो ट्रिंग ट्रिंग बजती है बाइसिकल की। Find out from your elders, अपने बड़ों से ये पता करो, how did people travel 50 years ago, कि 50 साल पहले लोग कैसे ट्रैवल करते थे। 50 इयर्स पहले लोग बस, बुलक कार्ट, बैलगाड़ी, ट्रेन, रिक्शा, साइकिल वगैरह से ट्रैवल करते थे। Except metro rail, metro rail को छोड़कर all the modes of transport, transport एक जगह से दूसरी जगह जाने के साधन, हैव बीन इन यूज, वो यूज़ किए जा रहे थे। सिंस मोर देन 50 इयर्स, 50 से भी, 50 से भी वर्षों से पहले से यूज़ किए जा रहे थे, यानी कि 50 इयर्स पहले भी वो अवेलेबल थे। These are the sounds of single vehicle, ये सिंगल व्हीकल की साउंड है। How does it sound when many vehicles run together on the road making different noises? तब कैसी साउंड होती है जब बहुत सारे व्हीकल बहुत सारी आवाज़ रोड पे निकालते हैं। Isn't there a lot of noise? क्या बहुत सारा शोर नहीं होता? Yes, there is a lot of noise on the road. Road पे बहुत ज़्यादा शोर होता है। Where have you heard the maximum noise? Maximum सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा शोर तुमने कहाँ सुना है? On a busy road during peak traffic. Peak traffic का मतलब जब सबसे ज़्यादा ट्रैफिक होता है उस समय बहुत भीड़ वाली सड़क पे, अ, सबसे ज़्यादा शोर सुना है। Do you like so much noise? क्या तुम्हें इतना ज़्यादा शोर पसंद है? वाई? क्यों? I do not like so much noise. मुझे इतना ज़्यादा नॉइज पसंद नहीं है। बिकॉज इट डिस्टर्ब्स मी, क्योंकि इससे मुझे परेशानी होती है। It also damages our hearing capacity. Hearing सुनने की कैपेसिटी, क्षमता, और डैमेज का मतलब है नुकसान होना, क्योंकि उससे हमारी सुनने की क्षमता को नुकसान पहुंचता है।
What all can you see in the picture? Picture में आप क्या क्या देख सकते हो? A building has caught fire. एक बिल्डिंग में आग लग गई है। Fire truck is seen in front of building. Building के सामने फायर ट्रक दिख रहा है, यानी कि फायर वैन दिख रही है। Fireman are trying to put off fire. Put off का मतलब होता है बुझाना, फायर आग, फायरमैन आग बुझाने वाले व्यक्ति। जो फायरमैन है वो आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। I can also see an ambulance. मुझे एम्बुलेंस भी दिखाई पड़ रही है, एंड ए पुलिस वैन और पुलिस वैन भी। Which vehicles can you see in the picture? Picture में तुम्हें कौन से व्हीकल्स दिख रहे हैं? An ambulance, a police van, fire brigade van, ये तीनों गाड़ियां दिख रही हैं। What are these vehicles doing? ये व्हीकल्स क्या कर रहे हैं? व्हीकल्स का मीनिंग बताया ना मैंने, गाड़ियां। Fire brigade man are trying to control the fire. Fire brigade man fire को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। Ambulance is taking the injured to the hospital. Injured का मतलब घायल, और एम्बुलेंस घायल व्यक्तियों को हॉस्पिटल ले जा रही है। टेकिंग का मतलब ले जाना। Police is there for security. Security सुरक्षा, और पुलिस वहाँ पर सुरक्षा के लिए है। आपने ये लेसन अच्छे से समझा, सब चीज़ें अच्छे से समझाई हैं इसमें, तो आपको लेसन अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो एक लाइक तो बनता है, और चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, वीडियो लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you.